ओम स्री गणे शायनमा दोस्तों आपका हरदिक स्वागत है ओम गणपती समाधान यूट्यूब चैनल में दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं आठ यून मंगलवार आज के मिथुन रासिफल के बारे में धी आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा और साथ ही इनका बिजनेश और विवसाय कैसा रहेगा कैरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त के महत्मून जानकारे भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तों वीडियो आगे सुरूपने से पहले मेरी आप लोगोस रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटफिसम की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर नई नई महत्मून वीडियो पहुंच सके तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आपकी रासी वालों का आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है तो आज का दिन आपकी इंकम बढ़ाने वाला दिन साबित होगा जी यहां दोस्तों बिजनेस से अच्छे बेनिफिट की उंवीद कर सकते हैं गवर्रमेंट सेक्टर में भी कोई बड़ा बेनिफिट आपका इंजार कर रहा है उसके लिए प्रयास करें इस समय आपका आत्म स्वास बहुत बढ़ जाएगा बिजनेस के लिए ये दिन बेहत अच्छा रहेगा आपके काम सफल होंगे साथ ही साथ अच्छा बेनिफिट भी आपको मिलेगा रोजगार के चेत्र से रुकावटे दूर होंगी एक नए समय की सुरवात होगी आपके आर्टिक पक्ष में मजबूत ही आएगी आपके स्रेष्ट कारियों के लिए आपको सम्मानित किया जाएगा अगर कोई कारिय साजेदारी में करते हैं तो बहुत साथानी से करें अन्यता वाद विवाद की इस्तिती बनी रहेगी जियां दोस्तो अब कारिय जेत्र में आ रहे ही रुकावटे भी दूर हो जाएंगी राजनीती से जुड़े लोगों को लाब होगा और समाज में उनकी प्रसंसा होगी भाग्या की दरश्टी से यह समय आपके लिए उत्तम रहेगा आपके रुकेवे कारियों में गती सिलता आएगी अगर आपने किसी को उधार दिया था तो उसके वापिस मिलने के योग रहेगे यह दिन आपके लिए बेहदी रोचक रहेगा आज आप अपने निजी जीवन को एंज्योय करेंगे आपके प्रिये से आपकी निकटता बढ़ेगी लव लाइप में एक नई सुरुवात होगी जिया दोस्तो आज का दिन आपको अपने घर के बारे में सोचने की स्थिति में लाएगा घर परिवर में चल रही स्थितियों में थोड़ा वेस्थ भी रहेंगे जिया दोस्तो और उनके बारे में कोई ठोस निर्णे भी आप लेंगे सस्रुवाल से अच्छे संबंदों का आपको लाब मिलेगा कारे चेत्र में आपका संबान बढ़ेगा आपके सीनियर्स आपकी सरहना करेंगे आज आप काफी खुश रहेंगे जिससे आपकी मानसिक परिष्णानी कम हो जाएगी भाई बेनों से आपके रिष्टे बहतर होंगे जीवन साथी से खुश रहेंगे माता पिता का स्वास्त बहतर रहेगा माता का स्रुवाद भी समय में आपको प्राप्त होगा नोकरी पेसर जातकों के लिए परिवर्तन का समय होगा जिया दोस्तों घर परिवर में चल रही परिशानिया इस समय सबांप्त हो जाएंगी आज आपके लिए क्या नेगिटिव रहेगा धन के लेन दिन में थोड़ी बहुत सावधानी के आप सकता होगी उधार दियाओधन फस सकता है नोकरी पेसर जातकों को अपने सीनियर से कष्ट मिल सकता है कारिये स्टल पर सयोगयों के साथ गलत फेम्या पैदा हो सकती है इस दोरान आप अपनी वानी पन नियंत्रेनर के जोस में आकर होस्क होना आपके लिए अच्चा नहीं रहेगा वाद विवाद की स्थिती भी बन सकती है थोड़ी बहुत सावधानी बरते हैं घर परिवार में चल लई छोटी छोटी बातों को नजर अंदाज करें आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी इस समय जीवन साथी का पूरा सहयोग भी आपको मिलेगा पूरा सपोर्ट भी मिलेगा दामपत्य जीवन खुशियो भरा होगा लव पाड़न के साथ सम्मद पहले से बहतर हो जाएंगे आज आपका स्वास्त कैसे रहेगा स्वास्त में चल रहा उतार चड़ाओ समाप्त होगा स्वास्त सम्मद इस समस्याइं समाप्त होगी मौसम जनित समस्याइं उत्पन हो सकती है वर्तमान परशीतियों में अपने स्वास्त के अंदेखी न करें नियमित योग करें प्रानायाम करें और व्यायाम करें और स्वास्त रहें दोस्तो आज आप यह उपाय वश्य करें वानरों को गुड और चने खिलाएं और साथ ही गुड और चने का प्रसाद भी बाटें और इस प्रसाद को स्वें भी ग्रहन करें और इसके साथ ये 108 बार इस मंत्र का जाप करें ओम स्री हनुमते नमा ओम स्री हनुमते नमा दोस्तो इस पिरकारों को पाए करने से आपकी सभी मनोकाम नए सिग्र पूरी होंगी आपको भगवान बजरंग बली का सिर्वात प्राप्तो कमेंट में जे हनुमा नवसे लिखें धन्यवाद दोस्तो आपका दिन सुप और मंगल में हो